Hey guys, welcome to my channel, जहां हम पढ़ेंगे और आप समझेंगे। इस वीडियो में हम आज देखने वाले हैं 3rd सेमेस्टर का जो हमारा बुक है datastucture, उसमें एक heapsorting करके क्वेश्चन आता है जो कि 10 marks का होता है। ऐसे तीन क्वेश्चन होते हैं, bubblesorting, quicksorting, ये भी दोनों आपको नेक्स्ट वीडियो में प्रोवाइड हो जाएंगे। पर आज हम इस वीडियो में देखेंगे heapsorting क्या होता है और कैसे इसको step by step कैसे बनाते हैं, ठीक है। ये 10 marks का क्वेश्चन होता है, अगर आप ये कैरी कर लेते हो तो आसानी से आपके 10 marks मिल जाते हैं, ठीक है। तो देखते हैं heapsorting होता क्या है। Heap sorting is a one of the sorting algorithm use to arrange a list list of the element in order. ये एक ऐसा सॉर्टिंग एल्गोरिदम है जिसको यूज़ करके अरेंज किया जाता है एलिमेंट को इन अ ऑर्डर, ठीक है, एज अ सीक्वेंस वाइज, ठीक है। Heap sorting use to uses on one of the tree concept is called a heap sorting. Actually ये क्या है कि एक बाइनरी ट्री जैसे बैलेंस किया जाता है। First sorting we have to do sort in binary tree, ठीक है, बैलेंस करके, एंड then sort किया जाता है हीप शॉर्टली, जो मैं आगे बताऊंगी, कंटिन्यू करूंगी। वीडियो को like कर देना, चैनल को subscribe कर देना, ठीक है। और मैंने कल एक फोर्थ सेमेस्टर का शॉर्ट पार्ट टू डाला हुआ है क्वेश्चन आंसर का, आप वहाँ जाके चेकआउट कर सकते हैं। यूनिट 3 और 2 का, 3 और 4 का मैंने डाल रखा है, तो आप चेकआउट जरूर कर लेना और वीडियो को शेयर करना जरूर। एंड uh, यहाँ दिया हुआ है कि we we use max heaps to arrange list element in descending order to min heap to arrange an in a list of element in ascending order. First we have to do in ascending order, uh, descending order में हम लोग को जो max heap करके यूज़ करके uh, descending order पे प्रूफ करना है, जो कि मैं अभी बताऊंगी। एंड then min heap का यूज़ करके अरेंज करते हुए असेंडिंग ऑर्डर में यूज़ करना है, ठीक है। इसका स्टेप क्या होता है वो हम देखते हैं। स्टेप क्या कहता है कि फर्स्ट स्टेप में कहता है कि construct binary tree with the given list of animal. First कहता है, जैसे कि मैंने भी बताया कि बाइनरी ट्री से कनेक्टेड है, ऑलमोस्ट ये बाइनरी ट्री ही जैसा है फर्स्ट स्टेप, फर्स्ट स्टेप जो इसका है। सो so, पहले जो भी हमारा सॉर्टिंग का दिया हुआ होगा नंबर्स, उसको बाइनरी ट्री में कन्वर्ट करना है, ठीक है। Then second step is transfer to binary tree in min heap, into a min heap. उसके बाद बाइनरी ट्री को मिन हीप में कन्वर्ट करना है। Then delete the root of element and from main heap using heapify method. Heapify method use करके एलिमेंट को एलिमेंट्स जो हमारा रूट एलिमेंट्स होता है उसको वन बाय वन डिलीट करके उस लास्ट एलिमेंट को uh, उसमें पुट करते हुए चलना है, ठीक है। फोर्थ स्टेप कहता है put the delete element into a shorter list. Short list जो हमारा बनेगा उसमें पुट मतलब जो डिलीट एलिमेंट्स होंगे उसको डालते जाना है, ठीक है।
फाइव स्टेप कहता है कि repeat the same until min heaps become empty और ये जो हमारा एलिमेंट डिलीट होगा मिन Heap का, उसको एम्प्टी छोड़ते जाना है and display the sort list sorted list उसके बाद हमको डिस्प्ले करना है जो सॉर्टेड लिस्ट है। देखते हैं कि एक एग्जांपल क्या कहता है, ठीक है? हम एग्जांपल एक लिए हैं। ये हमारा आपके एग्ज़ाम में भी कुछ क्वेश्चन इसी तरीके से आएगा तो आप ज़रूर अपने आ, मैं अभी एक क्वेश्चन को भी बताऊँगी करके जो हमारे एग्ज़ाम में क्वेश्चन आया हुआ है ठीक है? सो, ये हम इस टाइप का क्वेश्चन होगा आपको ऐसे नंबर दिए होंगे। एंड वहाँ पे वो बोला होगा कि आपको ये से करना है ठीक है? Heap sort करना है। फ़र्स्ट स्टेप हमारा क्या था कि इसको बाइनरी बाइनरी ट्री में कन्वर्ट करना है। तो हम लोग ऐसा बाइनरी ट्री में कन्वर्ट करते गए हैं आप देख सकते हैं ठीक है? हम लोग बाइनरी ट्री में कैसे कन्वर्ट करते हैं तो आप सबको पता ही होगा। जो हमारा बाइनरी थ्री ट्री बनाया जाता है वो कैसे कन्वर्ट किया जाता है। फ़र्स्ट एलिमेंट को यहाँ पुट करते हुए as sequence orderly by use किया जाता है। तो फिर यहाँ पे 19 है तो यहाँ 19 left you know root left and right होता है, ठीक है? और यहाँ पे 10 ऐसा नहीं है कि आप यहाँ 82 से 90 करते हैं और इसके बाद फिर यहाँ पे 10 करते हैं, नहीं, ये तो आपका ये पार्ट कंप्लीट होगा, बट हमें दोनों पार्ट को बैलेंस करते हुए चलना है तो इसलिए हम दोनों को साथ में करते हुए चलते हैं, ठीक है? एंड then उसके बाद क्या कहता है कि आ, फिर उसको हम टेन के बाद करते हैं देन ट्वेल्व बचेगा तो यहाँ नाइन्टी पे पुट करेंगे एंड फिफ्टीन पे। इन दोनों को पूरा करते हुए इन दोनों के चाइल्ड को पूरा करते हुए देन हम इस चीज़ पे आते हैं। तो पहले एटी टू फिर नाइन्टी एंड देन टेन ठीक है? एंड देन जो जो एलिमेंट होगा नाइन्टी के लेफ़्ट साइड जो है उसमें पुट होगा ट्वेल्व एंड फिफ्टीन ठीक है? और उसके बाद हम इस पर पुट करेंगे seventy seven and fifty five and जो एलिमेंट बचेगा वो ट्वेल्व डाल के यहाँ पे यूज़ कर लेंगे, ठीक है? ऐसे नहीं है कि एटी टू नाइन्टी फिर नाइन्टी के बाद ट्वेल्व को बदले टेन डाल दिए, यहाँ फिफ्टीन ट्वेल्व ऐसे कुछ नहीं होता है। ऐसे ऐसे सीक्वेंस वाइज चलना पड़ता है। यहाँ पे आपको शॉर्ट करके डायरेक्टली बता दिया है बट मैं आपको कैसे ये शॉर्ट हुआ है बाइनरी ट्री को कैसे कन्वर्ट किया जाता है, वो मैं आपको अभी बताती हूँ। ये शॉर्ट करके दे दिया है, ठीक है? डायरेक्टली बट मैं आपको रियली करके बताती हूँ। जैसा कि आप देख सकते हैं एटी टू नाइन्टी एंड टेन दिया हुआ है, ठीक है? तो हम क्या करेंगे कि इसको जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने 82, 90 और 10 को यहाँ कन्वर्ट कर दिया है। अब इसमें आपको चेक करना कैसे होता है कि हम रूट को चेक करेंगे कि ये जो हमारा चाइल्ड है वो उससे छोटा ना हो। अगर छोटा है तो उसको कन्वर्ट किया जाता है बिग वाले ग्रेटर दैन से, ठीक है? तो ये हमारा देख सकते हो कि आप 82 90 है तो ये दोनों में स्वाइप हो जाएगा क्योंकि ये छोटा हो जा रहा है, रूट हमारा कभी छोटा नहीं होना चाहिए, तो हम ये स्वैप करेंगे। स्वैप करने के बाद कैसा होता है, यहाँ पे हमारा 90 हो जाएगा।
ये ऐसे स्वाइप हो जाएगा एंड then बाकी के रूट्स और चाइल्ड को कन्वर्ट करते हैं। ये आप देख सकते हैं कि ये बैलेंस हो गया, ठीक है। बाकी के चाइल्ड्स को देखिए मैंने यहाँ डाल दिया, ये भी हमारा बैलेंस है तो इसको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट रूट के चाइल्ड को देखते हैं, ठीक है, क्योंकि आप देख सकते हो कि रूट बड़ा है दोनों चाइल्ड से, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है। देखिए इसमें क्या है कि 77 और 55 है इसमें, आ, लेकिन रूट जो है वो छोटा है, 10 है, तो हम इसको स्वाइप कर देंगे 77 के साथ, तो ये हमारा 77 हो जाएगा 10। तो देख सकते हैं कि ये इस तरीके से हो गया। और देखते क्या है हमारे पास दिया है ये ट्वेंटी थ्री। सो आप देख सकते हैं कि यहाँ रूट जो है हमारा ये ट्वेल्व है और ये ट्वेंटी थ्री है, तो ये हो जाएगा स्वाइप, क्योंकि रूट हमेशा बड़ा होना चाहिए चाइल्ड से, ठीक है। तो हम इसको स्वाइप करते हैं। सो, ये हो गया हमारा रेडी, जो भी हमारा था, जो ये जो था हमारा हिपीफाई हो गया है, ये मैक्स Heap में कन्वर्ट हो गया, you know binary tree में कन्वर्ट हो गया है। सो, अब हम क्या करेंगे कि नेक्स्ट स्टेप को यूज़ करते हुए आगे बढ़ेंगे। अब ये जो नंबर हमारे पास निकल के आया है ना, 90, 82, 7 7, 23, 15, 10, 55, 12, इसको एक सीक्वेंस वाइज में हम यहाँ पे लिख लेंगे, ठीक है। नेक्स्ट स्टेप हमारा कहेगा क्या कि अब इसको देखना है कि you know max heap में कन्वर्ट करना है डे, uh, और डेटा को इन डिलीट करते हुए, रूट्स के डेटा को डिलीट करते हुए हम एक स्वाइप लिस्ट को लास्ट रूट में कन्वर्ट करते हैं। तो हमारे पास 90 है, ठीक है, और यहाँ लास्ट नोड हमारे पास मिलता है आपको 12, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, 90 यहाँ पे था, है ना, 90 था ना, 90 को कन्वर्ट कर देंगे 12 में, और 90 को ये जो है हमारा ये डेटा डिलीट हो जाएगा, ठीक है। डिलीटेड डेटा को कुछ इस तरीके से लिखेंगे हम, वन सेकेंड, ठीक है, ये मैंने लिख दिया। जो एटी नाइन्टी के जो जगह पे था, बॉक्सेस जो थे हमारे पास, उस, उसको हम 12 से स्वाइप किए थे और यहाँ पे हम उसके बदले 90 को लिख लेंगे, ठीक है। अब उसके बाद इतना ही इनफ नहीं होता है, ठीक है। इसमें अब हम चेक करेंगे कि क्या हमारा ये जो रूट है वो चाइल्ड से छोटा है क्या बड़ा है, उस चीज़ को हिपिफाई करके हम यहाँ पे कन्वर्ट करेंगे, ठीक है, जो कि आपको मैंने अभी सिखाया है वो आप इससे चेक कर सकते हैं, ठीक है। Next step same next step होते जाता है, डिलीट डेटा डिलीट होते जाता है एंड वो जो डेटा होता है एलिमेंट्स वो लास्ट एलिमेंट से कन्वर्ट और स्वाइप होते जाते हैं। हमारे पास उसके बाद बचता है फिफ्टी फाइव, ठीक है। हमारे पास जो था यहाँ पे हम जैसे कि देखे थे कि यहाँ हमारे पास eighty two, twelve, eighty five and seventy seven था। अब हमारे पास बचता है फिफ्टी फाइव को स्वाइप करना, क्योंकि यहाँ पे लास्ट एलिमेंट क्या है फिफ्टी फाइव, और हमारे पास ये रूट क्या बचता है एटी टू तो हम ये 82 को लास्ट डेटा से स्वाइप कर देंगे। हमारे पास ये डेटा है, देख सकते हैं 82 है हमारे पास बचा हुआ और यह हमारे पास लास्ट डेटा 25 है 55 है। तो हम उस चीज़ को उससे स्वाइप कर देंगे, ठीक है? और यहाँ डेटा डिलीट करते जाएँगे। 82 डिलीटेड हो जाता है Heap आप देख सकते हैं कि Heap आफ्टर 82 डिलीटेड ठीक है? एंड Max Heap के बाद हमारे Max Heap वही होता है कि हमको देखना होता है कि क्या रूट हमारा बड़ा है या नहीं चाइल्ड से, ठीक है? रूट हमेशा ऑलवेज बड़ा होता है चाइल्ड से, ये आपको बहुत अच्छे से ध्यान में रखना है ताकि आप अपने क्लियर एग्जाम में क्लियर है ना। उसके बाद हम देखेंगे फिर से वही स्टेप करेंगे, हम यहाँ पे 77 को डिलीट करेंगे एज अ टेन से, ठीक है। तो 77 को 10 से डिलीट किया, हमारे पास बचता 23, 55 एंड ट्वेल्व और 15, ठीक है। तो इसको फिर हिपिफाई करेंगे एज एज इट इज़, जो कि मैंने आपको बताया कि बैलेंस ट्री जैसे बैलेंस करते हैं उस तरीके से, और, और डेटा को डिलीट करते जाएंगे। तो यहाँ पे हमारा पहला वाला 82 था, वो मैंने लिखा नहीं, ठीक है। अब हमारे पास डिलीटेड डेटा 10 भी आ गया है, और सॉरी ये 77 आ गया है क्योंकि 77 के बदले हम लोगों ने 10 डाला था, ठीक है। और इसको कट ऑफ करते जाएंगे जो हमारे पास था 7, ठीक है, 82। एक्चुअली मैं यहाँ क्रॉस कर रही हूँ, आप ये जब बनाते जाना डायग्राम तो उसी ये इसी के हिसाब से इसके सामने ये चीज़ जो मैंने अभी बनाया है वो ड्रॉ करते जाना यहाँ पे, ताकि एग्जामिनर को क्लियर हो पाए, ठीक है। नेक्स्ट स्टेप भी वही है जो कि हम लोगों ने किया कि टेन जो मैंने अभी लिया था, देन ट्वेंटी थ्री को फिर फिफ्टीन से कन्वर्ट करना, you know, इसी तरीके से करके हमारे पास जो शॉर्टेज बचता है वो हमारे पास डिलीट करने के बाद एक लास्ट एलिमेंट बचता है जो कि हमारे पास एम्प्टी हो जाता है, ठीक है। और हमारे पास ये शॉर्टेज डेटा आ जाता है कि टेन, ट्वेल्व, फिफ्टीन जो कि हमारा असेंडिंग है, ठीक है। हम लोगों ने पहला वाला जो बनाया था वो एक डिसेंडिंग ऑर्डर में था, आप देख सकते हैं एक डिसेंडिंग टू ऑर्डर में था, बट नाउ हमारा आ चुका है ये ten to twelve, fifteen, twenty three, fifty five, seventy seven, eighty two, ninety. और मैं एल्गोरिदम आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी क्योंकि वो बताना पॉसिबल नहीं हो पाएगा यहाँ पे, ठीक है। वो एल्गोरिदम आपको देखना पड़ेगा, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी टाइप करके, आप देख सकते हैं। Heap sort एक बहुत ही ईजी प्रोसेस है और इससे आपको टेन marks ऑलरेडी दिए दी, मिल जाते हैं। तो प्लीज़ इसको छोड़, बहुत सारे स्टूडेंट इसको छोड़ देते हैं, बट आप प्लीज़ इसको छोड़ना मत क्योंकि बहुत इजी है, आप समझ जाते हो तो बहुत इजीली आप कर पाते हो।
सो इस वीडियो में आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए take care, bye bye. And हाँ, मैं मेरे ब्लॉग चैनल को subscribe कर देना। एंड uh, जो भी मैंने फोर्थ सेमेस्टर थर्ड सेमेस्टर के वीडियोस हैं अपलोड किए हुए हैं मैं datastucture के या फिर डी बी एम एस के, तो आप वो वीडियोस को भी चेकआउट कर सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा या प्लेलिस्ट के लिंक भी मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, या आई बटन पे आप क्लिक करके देख सकते हैं। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, stay safe, stay healthy, bye bye.